क्वेश्चन एक है, देखिए कि एक अनुपात में पहले और चौथे का गुणनफल कितना है, सत्तर है, और दूसरे और तीसरे का गुणनफल कितना है, थ्री पॉइंट फाइव एक्स है। तो एक्स की वैल्यू आपसे पूछी गई है, ठीक है। पहला और चौथा, मान लो आपके पास ए बी सी और डी है, ए और डी का, ए मल्टीप्लाई डी का जो प्रोडक्ट है आपका कितना है, सेवनटीन है, और बी एंड डी का, सॉरी बी एंड सी का, बी एंड सी का ये प्रोडक्ट कितना है आपका भाई, थ्री पॉइंट फाइव एक्स है, ठीक है। तो सिंपल आपने जो proportion आपने देखा होगा कि अगर हम ए अपन में B equals to C अपन में डी लिखते हैं तो जो आप इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे ना तो ये होता है A into D equals to B into C, यानी हम कहने का मतलब ये हुआ कि ए इंटू डी जो मल्टीप्लाई होगा वो इक्वल होगा किसके, बी और सी के इक्वल होगा। तो सिंपल यहाँ से समझो कि सत्तर इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, थ्री पॉइंट फाइव एक्स, तो एक्स की वैल्यू कितनी हो जाएगी यहाँ से, पैंतीस दूनी का सत्तर और पॉइंट यहाँ से आएगा तो यहाँ से बीस चला जाएगा, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, बीस, ऑप्शन नंबर फोर।